नमस्कार, Clean News UP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं शाम तक की 10 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।
नई टाउनशिप में कॉलेज अस्पताल के साथ मिलेंगी सुविधाएं। निजी क्षेत्र में बसने वाली टाउनशिप में बच्चों की पढ़ाई व खेलकूद के साथ ही अस्पताल या नर्सिंग होम की सुविधाएं लोगों को मिलेंगी। इसके साथ ही मनोरंजन के साधन की भी सुविधा बिल्डरों को देनी होगी। आवास विभाग नई टाउनशिप योजनाओं में इसे अनिवार्य करने जा रहा है। इसको लेकर उच्च स्तर पर सहमति बन गई है और जल्द ही आदेश जारी किया जाएगा। राज्य सरकार शहरों में लोगों के आवासीय और व्यावसायिक जरूरतों को पूरा करने के लिए निजी क्षेत्र के सहयोग से टाउनशिप योजनाएं लाने जा रही है। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट को देखते हुए निजी क्षेत्र की कंपनियों ने आवासीय सेक्टर में सवा लाख करोड़ से अधिक निवेश की इच्छा जताई है। करोड़ों की लागत से बनेगा नगर में वृहद गौशाला, छुट्टा पशुओं की समस्या से मिलेगी राहत। गौवंशों के संरक्षण के लिए नगरपालिका द्वारा जल्द ही वृहद गौ संरक्षण केंद्र का निर्माण कराया जाएगा। इसके लिए शासन ने एक दशमलव सात शून्य करोड़ रुपए की स्वीकृति दे दी है। वृहद पशु आश्रय स्थल बनाने के लिए नगरपालिका द्वारा तीन बीघा जमीन चिन्हित करने की कवायद तेज कर दी गई है। इस पशु आश्रय केंद्र के बनने पर यहाँ 500 पशुओं को रखने की सुविधा होगी। वर्तमान में नगर में गाय घाट में अस्थायी पशु आश्रय स्थल बना हुआ है। यहाँ 60 गौवंश रखने की व्यवस्था है, जहां वर्तमान में 80 गौवंश रखे गए हैं। अधिशासी अधिकारी दिनेश कुमार ने बताया कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की ओर से बेसहारा मवेशियों के संरक्षण के लिए विशेष पहल की जा रही है। आज से शहर को स्वच्छ बनाने के लिए चलेगा अभियान। स्वच्छ भारत मिशन नगरी कार्यक्रम के तहत पालिका प्रशासन शहर को स्वच्छ रखने के लिए दो चरणों में अभियान चलाएगा। अभियान के तीसरे व अंतिम चरण में पालिका की टीम ऐसे लोगों को चिन्हित कर उनके खिलाफ कार्यवाही करेगी जो विमान की अनदेखी कर स्वच्छता के मानकों की धज्जियां उड़ता मिलेगा। पालिका प्रशासन का अभियान 1 फरवरी से शुरू होगा। अभियान को सफल बनाने के लिए पालिका प्रशासन की ओर से तैयारी पूरी कर अधिकारियों को जिम्मेदारी सौंपी गई है। शासन अब शहर को पूर्ण रूप से स्वच्छ रखने के लिए स्वच्छ भारत मिशन नगरीय फेज टू के डोर टू डोर अभियान चलाएगा। जिले में सभी नगरीय निकायों में अभियान 1 फरवरी से 31 मार्च तक चलेगा। यूपी के बारह लाख किसान सम्मान निधि से वंचित नहीं पाएंगे लाभ। प्रदेश के बारह लाख किसान अपने बैंक खाते आधार से न जुड़वा पाने की वजह से प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का लाभ नहीं पा सकेंगे। मंगलवार इकतीस जनवरी किसान सम्मान निधि की पात्रता के लिए सभी औपचारिकताएं पूरी करने की आखिरी तारीख थी। राज्य के संयुक्त निदेशक कृषि वी के सिसोदिया ने ये जानकारी दी। उन्होंने बताया कि किसान सम्मान निधि की बारहवीं किश्त राज्य के एक करोड़ बयासी लाख लोगों को मिली थी। उसके बाद राज्य में अभियान वी के सिसोदिया ने किसानों से अपील की कि वह चौदहवीं किश्त का लाभ पाने के लिए जल्द से जल्द अपने बैंक खाते आधार से जुड़वा लें, ताकि उन्हें आगे इसके लाभ से वंचित न रहना पड़े। जुलाकर निधि की पात्रता के लिए भूलेख अंकन आधार को बैंक खाते से जोड़ने की आदि की औपचारिकताएं पूरी करवाई गई।
akhilesh yadav को झटका देने की तैयारी में बीजेपी। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के विधायक बीते कुछ दिनों से अपने बयानों को लेकर काफी चर्चा में रहे हैं, लेकिन अब एक सपा विधायक की तस्वीर ने akhilesh yadav के लिए टेंशन बढ़ा दी है। दरअसल अमेठी से सपा विधायक और गायत्री प्रजापति की पत्नी महाराजी देवी की तस्वीरों ने राज्य में सियासी हलचल तेज कर दी है। यूपी को तीन लाख करोड़ से ज्यादा की उम्मीद, चुनावी गणित से पूरी हो सकती है मुराद। केंद्रीय बजट में इस बार यूपी के हिस्से तीन लाख करोड़ रुपए से ज्यादा राशि आने की उम्मीद है। ये उम्मीद इसीलिए भी है क्योंकि अगले साल होने वाले आम चुनाव से पहले सबसे ज्यादा लोकसभा सीटों वाले राज्य यूपी की हिस्सेदारी भी ज्यादा होनी चाहिए। केंद्रीय वस्तु एवं सेवा कर अनुदान और कर्ज व एडवांस के रूप में ये राशि मिलने से प्रदेश की अर्थव्यवस्था रफ्तार पकड़ेगी। केंद्र सरकार से मिली धन के वास्तविक आंकड़े दो हज़ार बीस इक्कीस तक के ही उपलब्ध हैं। वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में यूपी के हिस्से एक लाख बहत्तर हजार छह सौ चौदह करोड़ रुपए आए थे। इसमें केंद्रीय करों में राज्यों के अंश के तौर पर एक लाख छह हजार छह सौ सत्तासी करोड़, सात अनुदान की सत्तावन हजार सात सौ छियालीस करोड़ और केंद्र से कर्ज व अग्रिम के रूप में आठ हजार एक सौ इक्यासी करोड़ रुपए मिले। यूपी के ग्रामीण इलाकों में दिए गए पचहत्तर लाख से अधिक नल कनेक्शन। ग्रामीण इलाकों में पचहत्तर लाख से अधिक नल कनेक्शन देकर उत्तर प्रदेश ने सर्वश्रेष्ठ चार राज्यों में स्थान बना लिया है। योगी सरकार की इस उपलब्धि को नमामि गंगे एवं ग्रामीण जलापूर्ति विभाग ने हर घर जल पचहत्तर लाख नल समारोह के रूप में मनाया। जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह ने अच्छा काम करने वाले अधिकारियों व कर्मचारियों को सम्मानित किया। उन्होंने कहा कि आने वाले समय में हर घर जल योजना में प्रदेश को नंबर वन बनाएंगे। इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में आयोजित कार्यक्रम में स्वतंत्र देव सिंह ने कहा कि एक समय ऐसा लग रहा था कि हम लक्ष्य को कैसे प्राप्त करेंगे, लेकिन बहुत कम समय में विभाग के अधिकारी व कर्मचारियों ने पचहत्तर लाख ग्रामीण परिवारों तक शुद्ध पानी पहुंचा दिया। अधिकारी वर्ष दो हज़ार सैंतालीस में पानी की स्थिति और चुनौतियों को देखते हुए भविष्य के लिए व्यवस्था कर रहे हैं। यूपी में सप्ताह के अंत तक ठंड से राहत मिलने की संभावना। उत्तर प्रदेश के बीते कई दिनों से हो रही बारिश से राहत मिली, लेकिन राज्य के कई जिलों में बारिश के बाद ठंडी हवाएं चल रही है, जिससे ठंड फिर से बढ़ी हुई है। भारतीय मौसम विभाग की माने तो राज्य में अगले दो दिनों तक ठंड में कमी आने की संभावना नहीं है, लेकिन दो दिनों के बाद तापमान में बढ़ोतरी होगी, जिसके कारण दो फरवरी के बाद ठंड में कमी आएगी। यूपी में लोगों को शीतलहर से भी राहत मिलने की संभावना है। मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक यूपी में आने वाले दिनों में तेज हवाओं से राहत मिलेगी, जिससे ठंड कम हो जाएगी, जबकि राज्य में दो फरवरी तक ठंड से राहत मिलने की संभावना नहीं है। यूपी के अटल आवासीय स्कूलों में जुलाई से शुरू होगी पढ़ाई। यूपी के अटल आवासीय स्कूलों में जुलाई से पढ़ाई शुरू होगी। फरवरी मार्च में इन स्कूलों में एडमिशन के फॉर्म निकलेंगे। मई में परीक्षा के बाद जून में प्रवेश प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। ये जानकारी एक वरिष्ठ अधिकारी ने दी। आपको बता दें कि अटल आवासीय स्कूल यूपी सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है। इन स्कूलों में मजदूरों के बच्चों एवं अनाथों को मुफ्त और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराई जाएगी। उत्तर प्रदेश के सभी मंडल मुख्यालयों में अटल आवासीय विद्यालय होंगे। आगामी शिक्षण सत्र से शिक्षण कार्य शुरू हो जाएगा। अधिकारी ने बताया कि श्रमिकों के बच्चों को बेहतर शिक्षा दिलाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार अटल आवासीय विद्यालयों को आगामी सत्र से शुरू करने जा रही है। गाजियाबाद में रील स्टंट रोकने को एलिवेटेड रोड पर लगेंगे सीसीटीवी। देश के पहले सिंगल पिलर एलिवेटेड रोड पर गाजियाबाद पुलिस अब सीसीटीवी कैमरे लगाने जा रही है। ऐसा इसीलिए किया जा रहा है जिससे रोड पर स्टंटमैन, बर्थडे पार्टियां और रील बनाने वालों पर रोक लग सके। बारह पॉइंट चुने गए हैं जहां कैमरे लगेंगे। ये कैमरे नाइट विजन होंगे क्योंकि नाइट में ही यहाँ सबसे ज्यादा हुड़दंग होता है। इन कैमरों का कंट्रोल रूम वसुंधरा पुलिस चौकी से होगा। आठ आठ घंटे की शिफ्ट से पुलिस वाले कंट्रोल रूम में तैनात रहेंगे। अगर कोई वाहन इस रोड पर पाँच मिनट से ज्यादा रुकता है तो कंट्रोल रूम से तुरंत वहां पर पुलिस भेज दी जाएगी।
ये तो थी शाम तक की बड़ी खबरें। रोजाना उत्तर प्रदेश की ताजा खबरों के लिए Clean News UP को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।